बच्चो अभी हाँ मेद पढ़ेंगे आज हम अपने मेद कोपी में एडिशन करेंगे एडिशन दिखो यहाँ पे मैं नमबर लिखी हूँ तो नमबर जितना है हम लाइन ड्रो करके एडिशन करेंगे तब अच्छा दिखो यहाँ पे 4 और यह 2 है यह 4 है तो यहाँ पे हम फोर्ठो लाइन ड्रो करेंगे फोर्ठो लाइन ड्रो करेंगा भी 1, 2, 3, 4 दिखो मैं फोर्ठो लाइन ड्रो की हूँ नीचे 2 है फोर्ठो नीचे 2 है तो यहाँ पे हम 2 लाइन ड्रो करेंगे 1, 2, तो लाइन ड्रो हो गया तो अभी हम उपर जो खीचे है 4 लाइन और नीचे जो है 2 लाइन यह सारा लाइन को अभी हम काउंट करेंगे और जितना होगा वो उस नंबर को हम 4 और 2 के नीचे यहां पे लिखेंगे तो अभी काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 4 और 2 को एडिशन किया तो हुआ 6 तो अभी हां नीचे लिखेंगे 6, 4 और 2 एडिशन करने से होता है 6 अभी यह 3 है और यह 2 है तो बच्चों यहां पे अभी हां 3 लाइन ड्रो करेंगे 1, 2, 3 3 टो लाइन यह 2 है यहां 2 लाइन ड्रो करेंगे 1, 2, 2 टो लाइन हो गया जो चलो अभी हां पहले जैसे यह वाला काउंट किये हैं वेसे हैं यह लाइन को काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 3 और 2 को addition करने से 5 वा तो 3 और 2 के नीचे हम लिखेंगे 5 4 और 2 addition करने से 6 वा 3 और 2 को addition करने से 5 हुआ मैं जैसे line draw करके addition कर रही हूँ आप लोग भी वेसे line draw करके count करके addition करना है अब यह करेंगे यह 5 है और 4 है तो यह 5 है यहाँ पे हम 5 line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 के नीचे 4 है यहाँ पे हम 4 line draw करेंगे 1, 2, 3, 4 तो अभी हम दोनो line को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 5 और 4 को addition क्या तो यहाँ पे हुआ 9 इस तरफ 3 और 3 है तो अभी हम यह 3 है यहाँ पे 3 line draw करेंगे 1, 2, 3, नीचे भी 3 है यहाँ पे 3 line draw करेंगे 1, 2, 3 अभी हम दोनो तरफ के line को count करेंगे और number जो आएगा यहाँ लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 3, 3 addition करने से हुआ 6 5 और 4 को addition करने से हुआ 9 और 3 और 3 को addition करने से हुआ 6 अभी यह वाला 6 नीचे 0 है यह 7 और यह 2 है यह 6 है यह हम 6 to line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 नीचे 0 है 0 मतलब कुछ नहीं तो यहाँ पे हम 6 नीचे 0 होने से 6 होगा यह 7 है और यह 2 है तो बच्चों यहाँ हम 7 to line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह 2 है यहाँ पे हम 2 line draw करेंगे 1, 2 अभी हम count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 7 और 2 को एडिशन करने से हुआ 9 अभी यह वाला करेंगे यह 5, यह 3 है यह 2 और 2 यह 5 है यहाँ पे हम 5 to line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 यह 3 है यह हम 3 line draw करेंगे 1, 2, 3 तो अभी हम दोनों line को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 5 और 3 को एडिशन करने से हुआ 8 यहाँ पे हम 8 लिखेंगे यह 2 है यहाँ पे हम 2 line draw करेंगे यह भी 2 है यहाँ पे हम 2 line draw करेंगे अभी हम count करेंगे 1, 2, 3, 4 2, 2 एडिशन करने से हुआ 4 यहाँ पे लिखेंगे 4 यह वाला यहाँ 6 है और यह 2 है 4 है 4 है यह 6 है यहाँ पे हम 6 line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 2 है यहाँ पे हम 2 line draw करेंगे 1, 2 अभी हम line को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 6 और 2 को अडिशन करने से हुआ 8 यहाँ पे हम 8 लिखेंगे अभी 4 और 4 को अडिशन करने से करेंगे यह 4 है यहाँ पे हम 4 line draw करेंगे 1, 2, 3, 4 यह भी 4 है 1, 2, 3, 4 अभी हम line count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 4, 4, 4 अडिशन करने से हुआ 8 यहाँ पे हम 8 लिखेंगे दिखो 6 और 2 को अडिशन करने से हुआ 8 4 और 4 को अडिशन करने से हुआ 8 अभी हम यह वाला करेंगे यह 6 और 3 है यहाँ पे हम 6 टो line draw करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 3 है यहाँ पे 3 line draw करेंगे 1, 2, 3 अभी हम count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 6 और 3 एडिशन करने से हुआ 9 यहाँ पे हम 9 लिखेंगे यह 7 और यह 2 है अभी हम 7 टो line करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह 2 है 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 7 और 2 करडिशन करने से हुआ 9 यहाँ पे हम 9 लिखेंगे 6 और 3 को एडिशन करने से हुआ 9 7 और 2 को करने से हुआ 9 बच्चो मैं जैसे line ड्रोगर के एडिशन की हुँ वैसे यह आज आपको यह 3 तो जो निचे में नमबर दी हुँ इसको आप खुद अपने कोपी में एडिशन करना है मैं जैसे यह वाला line ड्रोग करके की हुँ आप लोग भी वैसे ही नमबर को देखके line ड्रोग करके यह अपने कोपी में खुद एडिशन करना है अपने कोपी में एडिशन करना है